Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं all India students community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मेरे पास बहुत दिनों से कुछ कमेंट्स आ रहे थे कि सर SSC GD और MTS को लेकर एक वीडियो बना दीजिए जिसमें कि किस तरीके से पढ़ाई करना है और हमारा फाइनल सिलेक्शन हो जाए, इससे रिलेटेड कुछ वीडियो, ताकि कितने घंटे पढ़ना है, कैसे स्टडी होना चाहिए, किस सब्जेक्ट पर फोकस करना है और कब कब प्रैक्टिस सेट लगाना है, ताकि इस एग्जाम को हम करेक्ट कर सके। तो उसी चीज़ से रिलेटेड मैं आज एक वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। छोटा सा वीडियो होगा लेकिन ध्यान से सुनिएगा। किस सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस करना है, कब कब क्या चीज़ पढ़ना है, उन सारी चीज़ों पर बात करेंगे। सबसे पहले जो सबसे पहले स्टूडेंट्स का सवाल होता है कि टोटल कितने घंटे पढ़ाई करें। दोस्तों, हर रोज आप लोगों को कम से कम पाँच घंटे पढ़ाई करना है। कितना? हर रोज आप लोगों को पाँच घंटे। अब ये पाँच घंटे कैसे? ये नहीं कि आप लोग यूट्यूब पर भी पढ़ रहे हैं, यूट्यूब के वीडियो देख लिया, यूट्यूब वगैरह आपकी कोचिंग वगैरह को हटा के आप लोगों को जो है पांच घंटे देने होंगे अपनी सेल्फ स्टडी को, अगर आप यहां पर सिलेक्शन देना चाहते हैं। लेकिन इस टाइम स्लॉट को भी कैसे डिवाइड करना है मैं आगे बताऊंगा कि किस सब्जेक्ट को कितना घंटे, ये ध्यान से लेकर चलेगा। और जरूरी नहीं कि आप एक साथ बैठ के पढ़ें, वो सबका अपना अपना रूटीन होता है, सबका अपनी अलग अलग स्ट्रेटेजी होता है, सबका अपना अलग प्लान होता है, उसके अकॉर्डिंग बांटिएगा, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बांटेंगे हम इसको, ठीक है। सबसे पहले कि फोकस सब्जेक्ट क्या है, कि हमारा सबसे ज्यादा ध्यान किस पर होना चाहिए जो हमारे डेली रूटीन में हो, वो है करंट अफेयर्स। दोस्तों, आप लोगों को यूट्यूब पर हजारों चैनल मिल जाएंगे जो करंट अफेयर्स कवर करा रहे होंगे, लेकिन क्या वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से करंट अफेयर्स कवर करा रहे हैं? ये सवाल मेरा आपसे है। अगर आप एक करंट अफेयर्स के लिए दो ढाई घंटे का वीडियो देखते हैं या दो घंटे का वीडियो देखते हैं, क्या वो सिलेक्शन दिलाएगा? सोचिए। अब बात करंट अफेयर्स की की गई है, मुझे भी पता है, आप लोगों को भी पता है, करंट अफेयर्स और स्टैटिक जीके दोनों से मिलकर एग्जाम में नौ से दस सवाल तक बनेंगे। कितने? नौ से दस सवाल पच्चीस में से। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप दो दो ढाई ढाई घंटे सिर्फ एक वीडियो देख रहे हैं, डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे का करंट अफेयर्स का, उससे आपका कवर होगा। बिल्कुल नहीं होगा, आप भटक रहे हैं। ध्यान रखिए, इन चीजों पर ध्यान रखना है। वीडियो वे देखें जैसे जो दस से पंद्रह मिनट की हो, जिन लोगों ने दस से पंद्रह मिनट की, और वो अपने वीडियो में स्टैटिक जीके और आपके एग्जाम को पॉइंट ऑफ व्यू रख के, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वीडियो तैयार कर रहा हो, वे चीजें आपके लिए मैटर है, मैटर करती है। और मैं हमेशा बोलता हूं, पढ़ो वही जो आपके एग्जाम के लिए हो सही। ऐसा नहीं कि कुछ भी पढ़ने लगो, आप अलग ही ट्रैक पे जा रहे हो तो आपको कोई फायदा नहीं होगा। तो करंट अफेयर्स में इसमें मैं आप लोगों की मदद कर सकता हूं। डेली हमारा वीडियो आता है करंट अफेयर्स का, पंद्रह मिनट का एक वीडियो होता है, बेहतरीन current affairs with static GK आप वीडियो देखिए। डेली आपको दस बजे तक वो वीडियो मिल जाएगा, रिकॉर्डेड फॉर्म में होता है। उसको मैं ज्यादा छोटे से छोटा और बढ़िया से बढ़िया बनाने के लिए, बेहतरीन बनाने के लिए डेली आप लोगों के लिए वीडियो डालूंगा पंद्रह बीस मिनट का। और ये यहां पर टारगेट करेंगे हम, जो कि आप लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, स्ट्रेटेजी भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, सारी चीजें, ठीक है। तो ये पंद्रह मिनट के वीडियो में हमारा जो टारगेट होगा डेली नौ से दस नंबर को टारगेट करना होगा। स्टैटिक जीके भी हम कवर करेंगे, ज्योग्राफिकल कंडीशंस भी हम यहाँ पर कवर करेंगे, जो ज्योग्राफिकल सराउंडिंग्स है, हिस्टोरिकल प्लेसेस वगैरह सारी चीजें यहाँ पर कवर होगा। अब बात करते हैं इंग्लिश, फोकस सब्जेक्ट की बात हुई है तो उसमें इंग्लिश भी आता है, ये भी, ये भी आप लोगों का डेली रूटीन में होना चाहिए। आप लोगों के पास इंग्लिश का दो बुक होगा, नहीं है तो इन दोनों में से कोई एक भी ले लीजिएगा। एक तो नीतू सिंह का आता है प्लिंथ टू पैरामाउंट और एक दूसरा आता है अरिहंत का एसपी बख्शी। दोनों ही बेहतरीन बुक्स हैं इंग्लिश के फील्ड में और उनके लास्ट के पेजेस पे आपको क्या मिलेंगे, idioms and phrases, antonyms, synonyms, आप लोगों का जो है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस, होमोनिम्स, ये सारी चीजें होंगी। उसमें से आप डेली दस आपका रूटीन होना चाहिए। डेली आप जो है दस क्या पढ़ेंगे, एंटोनिम सिनोनिम वगैरह जो है वो पढ़ेंगे, और दस जो है आपके पांच इडियम्स एंड फ्रेजेस कर लो और पांच वन वर्ड सब्स्टिट्यूट कर लो, ठीक है। इस तरीके से आपके बीस वर्ड्स होने चाहिए डेली के वोकैबुलरी सेक्शन से। क्यों बोला मैंने डेली और क्यों वोकैबुलरी पे मैंने इसको फोकस सब्जेक्ट में रखा, देखो ध्यान से सुनो। आप लोगों का जो पेपर है, चाहे वो मैं SSC GD की बात करूं या एमटीएस की बात करूं, यहां पर हिंदी भी है क्योंकि आपके एग्जाम में चॉइस होगा इंग्लिश या हिंदी में से, मैं जीडी की बात कर रहा हूं, तो वहां पर आप क्या करें उसी अकॉर्डिंग वहां पर भी वोकैबुलरी में अनेकार्थी शब्द, आप लोगों का पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, उन सारी चीजों पर ध्यान देना। पच्चीस नंबर में से आप लोगों का बारह तेरह नंबर का ये वोकैब वाला सेक्शन है, तो इस वोकैब वाले सेक्शन को डेली पढ़ोगे तभी मदद मिलेगा, ठीक है। तो इसको डेली रखो। अब ये वन प्रैक्टिस सेट मैंने किसका बोला कि आप डेली करो, मैं कभी भी सजेस्ट नहीं करता प्रैक्टिस सेट को डेली लगाओ, मैं बोलता हूं हर हफ्ते लगाओ, उससे आपको अपनी कमियों के बारे में पता लगता है। जैसे कि आप पूरा प्रैक्टिस सेट लगा रहे हो तो हर हफ्ते लगाओ, और उससे पहले कोशिश करो अपना सब्जेक्ट खत्म करने का, अपना पूरा कोर्स खत्म करने का। लेकिन यहां पर मैं एक प्रैक्टिस सेट डेली बोलता हूं रीजनिंग का, क्योंकि रीजनिंग आज के टाइम में सबका अच्छा है और एसएससी का जीके रीजनिंग ऐसा आता नहीं कि आप लोगों को ज्यादा पढ़ने का जरूरत हो, ठीक है। कुछ टॉपिक्स हो सकते हैं वो आपको वन प्रैक्टिस सेट जब आप डेली लगाओगे, आप प्रीवियस पेपर का कोई भी बुक ले लो जिसमें एसएससी, सीजीएल, सीपीओ, MTS, जीडी कोई भी पेपर हो, ए टू जेड जिसमें सौ डेढ़ सौ पेपर हो, ऐसी बुक मार्केट में हजारों मिल जाएगी, पचास साठ भी होगे तो भी काम चलेगा। उसमें से आप डेली एक प्रैक्टिस सेट लगाओ रीजनिंग का, उससे आपको पता लगेगा आपकी एसएससी के अनुसार रीजनिंग में कितने मार्क्स बन रहे हैं। जो टॉपिक आपके निकले उन टॉपिक को निकालते रहो, एक पेपर पे लिखो कि ये टॉपिक हमें अलग से कवर करने पड़ेंगे, यहां हमारे मार्क्स कट रहे हैं। रीजनिंग में आपको कहीं से भी अलग से कुछ करने का जरूरत नहीं है, उनसे आपको टॉपिक्स का पता लग जाएगा। वे टॉपिक्स आप मुझे बताओ, मैं आप लोगों के वे टॉपिक्स कवर कराऊंगा, ठीक है। वन प्रैक्टिस सेट डेली, और रीजनिंग को आपको देना है डेली तीस मिनट, बहुत ज्यादा हो जाएंगे अगर आप तीस मिनट देते हैं तो। पांच घंटे मैंने पढ़ने के लिए बोला था, तीस मिनट आपके यहां जा चुके हैं, ये सेल्फ स्टडी का है, तो आपके पास साढ़े चार घंटे बचे। अब सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जनरल अवेयरनेस। बहुत सारे लोगों का सवाल होता है सर ऑब्जेक्टिव पढ़े या सब्जेक्टिव, दोनों पढ़ना है।
सब्जेक्टिव भी ऑब्जेक्टिव भी। सब्जेक्टिव पढ़ोगे उससे आपके कंसेप्ट्स क्लियर होंगे, चीज़ें समझ में आएगी। ऑब्जेक्टिव देखोगे, प्रीवियस ईयर पेपर लगाओगे, उससे समझ में आएगा किस तरीके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। टॉपिक वाइज बहुत सारी बुक्स अवेलेबल हैं जिसमें एसएससी बेस्ड क्वेश्चन ही मिल जाएंगे, या फिर मैं आप लोगों को एक टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करा दूंगा जिसमें आप लोगों के पूरे पुराने सारे एसएससी के पेपर होंगे, उस वहां से आपको चीज़ें कवर होती रहेंगी। ठीक है, तो दोनों पढ़नी है। इसमें मैंने एक लूसेंट का सीरीज बनाया था, लूसेंट बहुत इंपॉर्टेंट है इन दोनों एग्जाम के लिए, जिसमें मैंने पूरा हिस्ट्री कंप्लीट करा दिया है। उस सीरीज को देखिए और पढ़िए, अवेलेबल है पूरा लूसेंट की क्लासेस तीस चालीस चालीस पैंतालीस क्लास के अंदर मैंने हिस्ट्री कराया है और बीस बीस पच्चीस पच्चीस मिनट की क्लास है, आप दस से पंद्रह दिनों में हिस्ट्री खत्म कर देंगे। उसके बाद अभी मैं आगे पॉलिटी पढ़ाऊंगा, तो यहाँ से आप लोगों की चीज़ें कवर होती रहेंगी। और ऑब्जेक्टिव के लिए मैं बुक आपको बता दूंगा बाद में, चैनल को Subscribe करके रखो, कमेंट करके बता देना कि बुक्स के बारे में बता दो, मैं बता दूंगा। ठीक है, दोनों के बुक्स के बारे में बता दूंगा, लेकिन मैंने बोला लूसेंट मस्ट है, इसको पढ़ना ही होगा। अगर आप इसको बहुत अच्छे से पढ़ ले तो किसी और बुक के लिए आपको भटकने की जरूरत नहीं है। अब बात कर लेते हैं मैथ्स की और इंग्लिश की। पहले इंग्लिश पे आ जाओ। अगर मैं इंग्लिश की बात करता हूं, यहाँ पे आपको इंग्लिश में क्या करना है, एक तो जो मैंने बुक आपको बोला एसपी बख्शी और नीतू प्लिंट प्लिंट टू पैरामाउंट जो वॉल्यूम वन है, उनमें से उस बुक को किसी एक बुक को अच्छे से निपटाओ। और जैसे ही तुम इसमें प्रैक्टिस सेट लेके आओगे एसएससी के, वहां पर इंग्लिश के भी क्वेश्चंस मिलेंगे वहां पर, उस प्रैक्टिस सेट को लास्ट में ट्राई करना, जब आपकी इंग्लिश खत्म हो जाए वहां से आपकी इंग्लिश प्रिपेयर हो जाएगी। फिर लास्ट में जब आखिरी के कुछ दिन बचे होंगे, मैं आप लोगों के लिए एक पूरा इंग्लिश का सीरीज प्रोवाइड करूंगा, या फिर आपने चैनल Subscribe कर लिया होगा मुझे बता देना, मैं लिंक दे दूंगा। उन वीडियोज को देखिए, साठ वीडियोज है, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी, आपकी पूरी इंग्लिश कंप्लीट हो जाएगी, आपको चीज़ें समझ में आएगी, किस तरीके से पेपर आता है, सारी चीज़ें वहां से कवर हो जाएगी। और इसको आप लोगों को डेली एक घंटा देना है। कितना? एक घंटा आप डेली करेंगे इसको। मैथ्स की बात करें, देखो एक घंटा यहाँ पे पढ़ोगे, आधा घंटा तुम रीजनिंग पढ़ोगे, और यहाँ पे जो है जनरल अवेयरनेस को अगर मैं बात करूं, आप डेढ़ घंटा डेली पढ़ेंगे। पढ़ने का तरीका क्या हो, कम से कम अगर आप लूसेंट स्टार्ट करें तो दो तीन पेज आप उसके डेली पढ़ेंगे, और रिवीजन जरूरी होना चाहिए। हर रोज आप 20 से 25 मिनट रिवाइज भी करेंगे जो आपने कल पढ़ा था। मैथ्स दोस्तों, मैथ्स जो है, मैथ्स और रीजनिंग दो यहाँ पर आपके सब्जेक्ट ऐसे हैं जो आपको सिलेक्शन दिलाएंगे। इनके अलावा सिलेक्शन लेना बहुत मुश्किल है। दोनों सब्जेक्ट को कवर करने के लिए मैथ्स और रीजनिंग दोनों सब्जेक्ट जब आप कवर करोगे तो कैसे कवर करोगे कि मैथ्स में आप प्रीवियस ईयर पेपर सीरीज लगाइए, एसएससी में जो पेपर हुए हैं उनको देखो एक बार, किस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं, आपका सिलेबस क्या क्या है, क्योंकि दोनों ही एग्जाम में अर्थमेटिक आता है, तो उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी करें। डेली दो घंटे आपको मैथ्स पर देना है। ये हुआ आप लोगों का पूरा।
पाँच घंटे का शेड्यूल जो आपको पढ़ना है, यूट्यूब वगैरह वीडियो जहां से आप पढ़ते हैं उनको अलग रख के चलो, और ये सारी चीज़ें। अब इसमें क्या मदद करूंगा मैं, मेरी क्या आप लोगों को मदद पहुंचेगी। मैंने जैसे बोला करंट अफेयर्स आप लोगों के लिए डेली आएंगे आपके एग्जाम के बेस्ड, ठीक है। दूसरा वोकेबलरी आपको खुद करना है। रीजनिंग में मैं आखिरी दिनों में जब 15-20 दिन बच जाएंगे, एक जैसे एसएससी का जो दिल्ली पुलिस का एग्जाम हुआ था, एसएससी ने लिया था, वहां पर जैसे मैंने आखिरी के 20 दिनों में रीजनिंग और मैथ्स के प्रैक्टिस सेट लगाए थे अपनी तरफ से, उसी तरीके के प्रैक्टिस सेट मैं लगाऊंगा ताकि आप लोगों को हेल्प मिल सके, ठीक है। अब यहां पर इसकी बात करता हूं जनरल अवेयरनेस की, मैंने बताया लुसेंट की हमारी वीडियोस आ चुकी हैं, पॉलिटी आप लोगों के लिए आएंगी, वो फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी। अब मैंने बोला सिलेक्शन लेने के लिए आपके पास दो सब्जेक्ट है, मैथ्स और रीजनिंग। इसके लिए मैंने SSC MTS के लिए एक स्पेशल बैच लॉन्च किया है 50 स्टूडेंट्स का, केवल मात्र 50 स्टूडेंट का। जैसे हमने दिल्ली पुलिस में टारगेट किया था कितने स्टूडेंट को, 200 स्टूडेंट को, और 217 स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ जिन्होंने रिटर्न क्लियर कर लिया है। ऐसे ही मेरा टारगेट है SSC MTS में 50 स्टूडेंट का। उसके लिए आपको ऐप पर आना होगा, all India students community app, वहां पर आपको सिलेक्शन बैच ज्वाइन करना होगा। अगर 50 बच्चे आ गए आपके आने से पहले तो आपको एंट्री नहीं मिलेगी, सिर्फ स्टार्टिंग के 50 बच्चों को एंट्री है, उनको मैं प्रिपेयर कराऊंगा, उनको मैं गाइड करूंगा अच्छे तरीके से, ठीक है। तो अगर अभी तक देख लीजिए सीट फुल तो नहीं हुई, अगर नहीं फुल हुई तो आप ले सकते हैं अभी, जल्दी करिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है all India students community app का, आप प्ले स्टोर से डायरेक्टली डाउनलोड भी कर सकते हैं, ऑल इंडिया स्टूडेंट्स कम्युनिटी। यहां पर मैं क्या कराऊंगा, आपको मैथ्स और रीजनिंग दोनों खुद प्रिपेयर कराऊंगा, यानी कि आपके 50 नंबर मेरी गारंटी होंगे कि 50 में से आपको हर हाल में 43, 44 प्लस स्कोर कराना है। जिसका कमजोर है उसको 43, 44, और जिसका मैथ्स रीजनिंग पहले से ही अच्छा है उसका टारगेट होगा 45 प्लस स्कोर कराने का मैथ्स और रीजनिंग में, ठीक है। ये सारी चीजों के लिए मैंने बताया। इंग्लिश के लिए मैं आप लोगों को अलग से वीडियो प्रोवाइड करूंगा जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, ठीक है। ये SSC MTS के लिए था। ऐसा नहीं है कि जीडी के लिए आप लोगों का मैथ्स की क्लास नहीं होगी, जीडी के लिए भी आप लोगों के लिए मैथ्स की क्लासेस अवेलेबल हैं। पूरे साल के लिए आई थिंक आपको फोर हंड्रेड रुपीज देना होगा SSC GD के मैथ्स के लिए, वो क्लासेस भी अवेलेबल है, ऐप पर आइए देखिए। और अभी जो सफलता बैच हमने लॉन्च किया है वो भी आप देख सकते हैं, मैं दिखा देता हूँ। ये है टॉप फिफ्टी के लिए। मैं माफ़ी चाहूँगा अगर आप लोगों को जगह नहीं मिली, क्योंकि ये सिर्फ लिमिटेड बच्चों के लिए बैच है, सिर्फ लिमिटेड बच्चों के लिए। अगर कल तक भर जाता है या अभी भर जाता है तो शायद आप लोग आगे एनरोल ना कर पाओ इस बैच में। इस बैच का फीस 999 है जैसा कि आप देख रहे होंगे, और जब तक आपका एग्जाम नहीं होता तब तक आप लोगों को कवर कराई जाएंगी चीज़ें, पूरा सिलेबस कंप्लीट कराया जाएगा, टेस्ट सीरीज दी जाएगी, सब कुछ होगा इस बैच के अंदर, ठीक है। लेकिन मैथ्स और रीजनिंग स्पेशल है, टारगेट होगा कि यहां पर हमें स्कोर करना है, क्योंकि वहां पर स्कोर कर गए, आप इनमें थोड़ा बहुत कम भी चलेगा लेकिन आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो दोस्तों ये था पूरा स्ट्रेटेजी। अब ये बैच की तो बात अलग थी, बैच को आप साइड में करिए, ये तो जिन लोगों के लिए है, आ, अभी 20-25 सीट ही बचा है इसमें, तो इसको अलग करते हैं, लेकिन इस पे हर एक स्टूडेंट के लिए है, ये ऐसा कोई नहीं है कि बैच में आएगा उसी के लिए। अगर आप डेली 5 घंटे पढ़ते हो, आपका ये रूटीन है, आप 2 घंटे मैथ्स को दे रहे हो, आप जो है 1.5 घंटा इधर दे रहे हो जनरल अवेयरनेस को, इंग्लिश को 1 घंटा दे रहे हो, और आप लोगों का बाकी ये शेड्यूल में है, और इसी तरीके से आप तैयारी करो, मैं डेफिनेटली गारंटी देता हूँ। यही मैंने दिल्ली पुलिस वालों को बताया था। अब आप सोच लीजिएगा। अब आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को Subscribe करिए, ये सारी वीडियोज के लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा, चैनल को Subscribe कर लो। मेरा व्हाट्सअप ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप है all India students community से, उसे ज्वाइन कर लो, और all India students community app download कर लो, वो सारी चीज़ें आपको मैं वहां पर प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। और मुझे पूरी उम्मीद है ये स्ट्रेटेजी आप लोगों का हेल्प करेगा और सिलेक्शन भी दिलाएगा। क्लासेस आप लोगों की रेगुलर चलती रहेंगी। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।